एक समय की बात है, एक जीवंत मूँगा चट्टान में टिली नाम का एक छोटा कछुआ रहता था। टिली अपने दोस्तों में सबसे छोटी थी, लेकिन उसका दिल सबसे बड़ा था। एक दिन चट्टान पर एक भयंकर तूफान आया, जिससे रंग बिरंगे मूँगे बिखर गए और समुद्री जीव डर गए। टिली ने देखा कि एक गिरी हुई चट्टान के नीचे एक उदास क्लाउनफिश फंसी हुई है। अपने आकार के बावजूद वो तैर गई और बड़े दृढ़ संकल्प के साथ चट्टान को दूर धकेल दिया। क्लाउनफिश आभारी थी और उसने दूसरों को टिली की बहादुरी के बारे में बताया। जैसे जैसे दिन बीतते गए, टिली की दयालुता पूरे चट्टान में फैल गई। जब भी किसी को मदद की ज़रूरत होती, टिली वहाँ मौजूद होता। उसने एक खोए हुए समुद्री घोड़े को उसके परिवार को ढूँढने में मदद की और एक साधु केकड़े के टूटे हुए खोल की मरम्मत की। एक दिन समुद्री जीवों ने टिली के लिए एक आभार पार्टी आयोजित करने का फैसला किया। उन्होंने चट्टान को चमचमाते सीपियों और रंगीन समुद्री शैवाल से सजाया। टिली खुशी से अभिभूत थी। उसने सीखा कि दयालुता का कोई भी कार्य छोटा नहीं होता और सबसे छोटा प्राणी भी बड़ा बदलाव ला सकता है। और इसलिए वह छोटा कछुआ जिसे एक बार नज़रअंदाज कर दिया गया था, पानी के नीचे की दुनिया में दयालुता की शक्ति का एक चमकदार उदाहरण बन गया और यह साबित कर दिया कि सच्ची महानता एक देखभाल करने वाले दिल से आती है।